baking n more में आप सभी का स्वागत है। बेटे के अच्छे रिजल्ट की खुशी में मैंने ये स्ट्रॉबेरी और क्रीम चीज़ की फ्लेवर वाला cake बनाया था, तो इसी की रेसिपी आज शेयर करूँगी। आधा कप दूध में हाफ टेबलस्पून विनीगर या लेमन जूस, इसे अच्छी तरह से मिला करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे, ये बटर मिल्क बन जाएगा। अब ड्राई इंग्रेडिएंट्स में एक कप मैदा, एक टीस्पून baking पाउडर और one by four teaspoon baking soda, साथ ही एक टेबलस्पून कोकोआ पाउडर और एक टेबलस्पून मिल्क पाउडर। इन सभी को अच्छी तरह से छान लेंगे और अच्छी तरह से मिला करके एक तरफ रख देंगे। टू एग वाइट्स को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। ये मैंने ब्लेंडर यूज़ किया है यहाँ पे। साथ ही one by four cup sugar powder भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से फेंट करके जब इस तरह का टेक्सचर हो जाए तो इसे हटा कर रख देंगे। अब एक दूसरे बाउल में one by four cup vegetable oil और वन टेबलस्पून बटर, साथ ही three by four cup sugar powder, इसे अच्छी तरह से फेंट लेंगे। और अब दूसरी तरफ जो एग यॉक है उसमें वैनिला एसेंस डालेंगे वन टीस्पून और इसे भी फेंट करके इसी में अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब अंत में जो फ्लोर मिक्स है इसे भी डाल देंगे और जो बटर मिल्क मैंने हटा के रखा था उसे इस समय डाल देंगे, अच्छी तरह से मिला लेंगे। और एग वाइट अब इसे मिलाएंगे। ये इस तरह से बीट करके रखा हुआ था तो इसे भी लास्ट में मिला लेंगे और कट एंड फोल्ड मेथड से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथों से ही इसे मिक्स करेंगे। ये सिक्स इंच का baking पैन है जिसे ग्रीस किया हुआ है और अब इसमें बैटर डालेंगे। इसे टैप करके 160 डिग्री में मैंने 30 मिनट्स बेक किया है क्योंकि मेरा ओ टी जी 24 लीटर का है, थोड़ा छोटा है। अगर आपके पास बड़ा है ओ टी जी तो 180 डिग्री में कर सकते हैं। मैंने इसको ठंडा हो जाने के बाद तीन लेयर में काटा है और इसे व्हिपिंग क्रीम से आइसिंग करूंगी। तो इस तरह से तीन लेयर कट चुका है। वन कप whipping क्रीम जिसे पहले से ही मैंने फ्रीज़र से हटा करके रख दिया था नीचे फ्रिज में, और इसे अच्छी तरह से हम बीट करेंगे। One by four cup sugar powder भी डालेंगे थोड़ी देर बाद और अच्छी तरह से बीट कर लेने के बाद मैंने यहाँ थ्री टेबलस्पून cream cheese भी डाला है ताकि इसका भी एक फ्लेवर इसमें आ जाए। और अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे स्पैचुला से। अब एक टर्न टेबल के ऊपर cake का जो बेस है उसको रख लेंगे और पहला लेयर रखने के बाद ये शुगर सिरप है। शुगर सिरप में मैंने वन टेबलस्पून मिल्क मेड भी मिलाया है ताकि इसका एक अच्छा फ्लेवर आए। और अब इसके बाद whipping क्रीम को मैंने आइसिंग बैग में रख लिया है ताकि आइसिंग करना थोड़ा आसान हो जाए। अच्छी तरह से इसकी कोटिंग कर लेने के बाद इसे हम लेवल कर लेंगे।
इस तरह से जब ये लेवल हो जाए तब ये STRAWBERRY CRUSH है। आपको जो भी फ्लेवर चाहिए वो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ STRAWBERRY लिया है। इसको चारों तरफ इस तरह से लेवल कर लेंगे और अब इसके ऊपर अगला लेयर रखेंगे और सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। शुगर सिरप, उसके बाद whipping cream और whipping cream को भी लेवल करने के बाद जो STRAWBERRY CRUSH है उसे डालेंगे। ये STRAWBERRY CRUSH मैंने डाला। इसको लेवल करने के बाद जो लास्ट लेयर है इसे भी रख देते हैं और इसे भी शुगर सिरप से सोख करने के बाद whipping cream डालेंगे। और अब इसकी जो चारों तरफ जो साइड्स हैं उसे भी हम कवर कर लेंगे। cake थोड़ा सेट हो जाए इसके लिए मैंने आधा घंटा रेफ्रिजरेट कर लिया था। और अब दो टेबलस्पून न्यूट्रल ग्लेज जेल लेंगे। इसमें one and half tablespoon STRAWBERRY CRUSH भी मिलाएँगे और थोड़ा ये लिक्विड कंसिस्टेंसी हो इसके लिए मैंने थोड़ा सा हाफ टी स्पून पानी भी मिलाया है और इसे अच्छी तरह से मिला करके इसे रेडी कर लेंगे। पहले इसके ऊपर जो भी डिज़ाइन हो उसे कर लेते हैं। अब इसके ऊपर न्यूट्रल ग्लेज और STRAWBERRY का जो मिक्स हमने तैयार किया है इसे डाल देंगे। मैंने इसमें दो कोटिंग लगाया है क्योंकि पहला लेयर थोड़ा पतला था। जब ये सेट हो जाता है तो इसका लुक कुछ इस तरह से आ जाता है। chocolate cake और इसमें STRAWBERRY और cream cheese का फ्लेवर, ये दोनों बहुत ही अच्छा आया है और आप भी इस फ्लेवर को ज़रूर पसंद करेंगे। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इस चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब करें।